नमस्कार दोस्तों, सभी लोगों का स्वागत है अनअकैडमी पर। पुनः 10 नए current affairs लेकर के आया हुआ हूं मैं Lokendra Singh आप लोगों के लिए। सभी लोगों का स्वागत है। Shubham ji, S ji, Mojo ji, good evening. Radhe Radhe, good evening, Radhe Radhe, very good evening दोस्तों, सभी लोगों का स्वागत है। बस हम लोग स्टार्ट करते हैं अब हमारा आज का करंट अफेयर। ओके दोस्तों, करंट अफेयर को स्टार्ट करने से पहले जैसा कि हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ वगैरह देते हैं तो उस पर हम लोग बात कर लेते हैं। ओके, वो न्यूज़ ये है कि Unacademy MPPSC championship series 2 start हो गया है। सभी लोगों को मालूम है कि इसका रजिस्ट्रेशन करना है, इसका इसको जो है इनरोलमेंट करना है इसका। ओके, तो जिन लोगों ने भी अभी तक इनरोलमेंट नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर इनरोलमेंट का लिंक दिया हुआ है, आप लोग ज़रूर इनरोलमेंट कर लीजिएगा, क्योंकि एक तो फ्री मॉक टेस्ट है, उसके साथ में आप लोगों की तैयारी किस तरीके की अभी है वर्तमान में वो आप लोगों को पता चल जाएगा, क्योंकि वर्तमान में इसके अंदर बहुत सारे बच्चे बैठने वाले हैं। बहुत सारे का मतलब ऐसा है क्योंकि सभी ऑफलाइन कोचिंग्स बंद है, ज़रूर इसमें काफ़ी सारे बच्चे बैठेंगे, आप लोगों को अपनी तैयारी की स्थिति पता चलेगी। ये जो पेपर होने वाला है दोस्तों वो होगा 31 मई को। ओके, 31 मई को होगा और दो पेपर होंगे इस 31 मई को। एक जीएस फर्स्ट का पेपर होगा जो 10 से 12 के बीच में होगा और एक जीएस सेकंड का पेपर होगा जो 2 से 4 के बीच में होगा। तो टाइमिंग वैसा ही है जैसा mppsc रखता है, पैटर्न भी वैसे ही रहेगा जैसा mppsc आप लोगों के लिए रखता है। तो जितने भी लोगों ने नहीं किया है अभी तक एनरोलमेंट, वो एनरोलमेंट कर लीजिएगा। इसके बाद MPPSC 2020 के लिए एक टारगेटेड 120 डेज का बैच स्टार्ट किया है अनअकैडमी के द्वारा, जो कि 3 जून को स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, 3 जून को स्टार्ट हो रहा है। इसका मतलब कि अभी एक दो दिन में स्टार्ट होने वाला है। तो एक दो दिन के अंदर जिन लोगों ने MPPSC 2020 की तैयारी करनी है वो ज़रूर सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा, क्योंकि ये एक बहुत अल्टीमेट बैच रहेगा जिसके अंदर अलग अलग टीचर्स आप लोगों को अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ाने वाले हैं। मैं Lokendra Singh इस बैच के अंदर आप लोगों को दो सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, इंडियन पॉलिटी और इंडियन ज्योग्राफी। दो सब्जेक्ट मेरी तरफ से रहेंगे, बाकी के टीचर्स आप लोग देख ही रहे हैं। तो काफी बड़ा ग्रुप है और काफी बड़ा ग्रुप है तो बहुत जल्दी आप लोगों का पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। ओके, 3 जून से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों। एक प्रीलिम्स का बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है जो कि 20 मई से स्टार्ट हो चुका है। ओके, 120 डेज का है ये भी। आ, ये भी इसके अंदर भी मैं Lokendra Singh आप लोगों को इंडियन ज्योग्राफी दोस्तों पढ़ाने वाला हूँ। ओके, तो ये एक बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, एक 3 जून को स्टार्ट हो रहा है MPPSC 2020 के प्रीलिम्स के लिए।
एक MPSI का फाउंडेशन कोर्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है ट्वेल्थ मई को दोस्तों, काफी विस्तार से इसके अंदर पढ़ाया जा रहा है। इसके अलावा MPPSC के लिए एक फाउंडेशन कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है छह मई से, जिसके अंदर मैं Lokendra Singh आप लोगों के लिए एमपी स्पेसिफिक मतलब कि मध्य प्रदेश पढ़ा रहा हूँ। सुबह एट थर्टी को मेरी क्या होती है दोस्तों, क्लास होती है। अब हम आगे की हमारी जो क्लास है वो जून मंथ में होने वाली है मेरी सारी क्लासेस। ओके, तो जितने भी लोगों ने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है ले लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि दो प्रीलिम्स के बैचेस स्टार्ट हो गए हैं और एक ये फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो गया MPPSC के लिए। MPSI के लिए तो फाउंडेशन कोर्स स्टार्ट हो ही गया, तो काफी अच्छे अच्छे कोर्सेज स्टार्ट हो गए हैं अनअकैडमी के ऊपर। जल्द से जल्द आप लोग सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा दोस्तों। गुड इवनिंग दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग, सभी लोगों का स्वागत है। अनअकैडमी के फीचर्स दोस्तों, यहाँ पर फ्री क्लासेस होती हैं, डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं, ईएमआई की सुविधा है पेमेंट के लिए आप लोगों के लिए। ओके, तो काफी अच्छे फीचर्स हैं अनअकैडमी के पास में। जिन लोगों ने भी सब्सक्रिप्शन लेना है वो सभी लोग दोस्तों मेरा कोड जरूर यूज करिएगा, लोक live, L O K L I V E, Lok live. इस कोड का यूज करने से आप लोगों को पेमेंट के अंदर दस प्रतिशत का डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो कोड जरूर याद रखिएगा, लोक live, L O K L I V E, दस प्रतिशत का डिस्काउंट प्राप्त करने के लिए। पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है दोस्तों आज। पहला प्रश्न है, अट्ठाईस मई दो हज़ार बीस को किस स्वतंत्रता सेनानी को और हिंदुत्व विचारक जो थे विनायक दामोदर सावरकर की कौन सी जयंती मनाई गई है? आंसर दीजिएगा दोस्तों। 28 मई 2020 को स्वतंत्रता सेनानी और हिंदुत्व विचारक विनायक दामोदर सावरकर की कौन सी जयंती मनाई गई है? इनके विषय में इनके विषय में आप लोगों को और भी इंफॉर्मेशन दूंगा मैं, जहां से कि प्रीलिम्स के प्रश्न पूछे जा सकते हैं दोस्तों। ओके, जल्दी से आंसर दीजिएगा। एक सौ सैंतीसवीं जयंती मनाई गई है दोस्तों। ओके, एक सौ सैंतीसवीं जयंती भारत सरकार के द्वारा मनाई गई है। देख लीजिए पूरी इंफॉर्मेशन के विषय में है। देखिए, विनायक दामोदर सावरकर जो थे उनका जन्म 28 मई 2020 को भारत के स्वतंत्रता संग्राम के महान आ, मतलब कहाँ पर हुआ था इनका जन्म? इनका जन्म हुआ था नासिक जिले में। ठीक है, इनका जन्म 28 मई अठारह सौ तिरासी को नासिक जिले के अंदर इनका जन्म हुआ था। ठीक है, भारत सरकार ने 28 मई 2020 को इनको इनकी एक सौ सैंतीसवीं जयंती दोस्तों मनाई है। ओके, एक सौ सैंतीसवीं जयंती इनकी मनाई गई। इनके विषय में बहुत सारी इंफॉर्मेशन है जो मुझे आप लोगों को देनी है दोस्तों। इनके द्वारा कई संगठनों की स्थापना की गई, जिसमें जो महत्वपूर्ण संगठन है उनका नाम है अभिनव भारत और फ्री सोसाइटी। याद रखिएगा, विनायक दामोदर सावरकर जो हैं उनके द्वारा स्थापित संगठनों का नाम है अभिनव भारत और फ्री सोसाइटी। यहाँ से प्रीलिम्स के कई बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं दोस्तों। इसके अलावा इनके द्वारा एक किताब लिखी गई थी जिसका नाम था the Indian war of independence, the Indian war of independence 1857। Okay, अठारह के रिवॉल्ट के ऊपर लिखी गई ये बुक थी, जिसमें इन्होंने अठारह के स्वतंत्रता संग्राम को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम नाम दिया था। और इसके अलावा फ्रांसीसी संगठन इंडिया हाउस और हिंदुत्व, इन्होंने और क्या लिखी थी, बुक्स लिखी थी दोस्तों। ओके, हिंदुत्व भी इनकी बुक है जिनके अंदर इन्होंने द्विराष्ट्र का सिद्धांत दिया था। हिंदुत्व भी इनकी बुक है जिसके अंदर इन्होंने द्विराष्ट्र का सिद्धांत दिया था। इसके अलावा विनायक दामोदर सावरकर जो थे उनको काला पानी की सजा भी मिली हुई थी। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में वो उस सजा को आ, काटने के लिए गए हुए भी थे। <laughs> आ, जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में वो उस सजा को काटने के लिए दोस्तों गए हुए थे। इसके अलावा इन्होंने गांधी जी के भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध किया था। तो इस तरीके का प्रश्न आ सकता है दोस्तों कि भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध किसने किया था? विनायक दामोदर सावरकर जी ने भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध किया था। इसके अलावा जैसा मैंने आप लोगों को बताया है कि इनको काला पानी की सजा दी गई थी, जिसमें ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में उस सजा को भोगने के लिए गए भी हुए थे। और इसी के आधार पर पोर्ट ब्लेयर हवाई अड्डे का नाम जो रखा गया है वो विनायक दामोदर सावरकर हवाई अड्डे के नाम से रखा गया है। सभी लोगों को मालूम है जो पोर्ट ब्लेयर का हवाई अड्डा है उसका नाम क्या है, वीर सावरकर हवाई अड्डा उसका नाम है। ठीक है, तो वो इसीलिए वहां पर नाम वो रखा गया है दोस्तों। ठीक है, चलिए इनके विषय में और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन है दोस्तों। इन्होंने आजादी का काम करने के लिए गुप्त सोसाइटी का भी निर्माण किया था, उसका नाम था मित्र मेला। तो बहुत सारे क्वेश्चंस इनसे बनने की संभावना है। मित्र मेला नामक एक गुप्त सोसाइटी का भी इन्होंने निर्माण किया था। ठीक है, फिर उसके बाद में इनके विषय में एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये और भी है कि वीर सावरकर ने ही राष्ट्र ध्वज तिरंगे के बीच में धर्म चक्र लगाने का सुझाव सर्वप्रथम दिया था। जो हमारे तिरंगे के बीच में धर्म चक्र लगा हुआ है दोस्तों, उसको लगाने का सर्वप्रथम सुझाव वीर सावर वीर सावरकर के द्वारा ही दिया गया था, जिसे किसके द्वारा स्वीकार किया गया, डॉक्टर राज, राजेंद्र प्रसाद के द्वारा फिर उसको स्वीकार कर लिया गया था। ओके, इसके अलावा और भी बहुत सारी इनके द्वारा आ, काम किए गए जहां से कि प्रश्न पूछे जा सकते हैं दोस्तों। स्वतंत्रता आंदोलन को देखो, इन्होंने ही सबसे पहले पूर्ण स्वतंत्रता को भारत के स्वतंत्रता आंदोलन का क्या किया, लक्ष्य घोषित किया। पूर्ण स्वतंत्रता को भारत के स्वतंत्रता आंदोलन का लक्ष्य सर्वप्रथम किसने घोषित किया था, वीर सावरकर जी ने ही घोषित किया था। वह ऐसे प्रथम राजनीतिक बंदी थे जिन्हें विदेशी भूमि पर बंदी बनाने के कारण हेग के अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में मामला पहुंचा था। वीर सावरकर जी को विदेशी भूमि पर बंदी बनाने के कारण ये मामला कहां पर पहुंचाया गया था, नीदरलैंड के हेग न्यायालय में पहुंचाया गया था। ये पहले ऐसे राजनीतिक बंदी थे। तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन है दोस्तों इनके विषय में, मैं फिर से इनकी सारी इंफॉर्मेशन को आप लोगों को देना चाहूंगा। जैसा कि अभी ये वाला जो क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन के अंदर मैंने आप लोगों को बताया कि 28 मई 2020 को वीर सावरकर जी की 137वीं जयंती मनाई गई है। ओके, इनका जन्म कब हुआ था, 28 मई अठारह को नासिक जिले के अंदर इनका जन्म हुआ था। इसके अलावा इनके द्वारा स्थापित की गई संस्थाओं का नाम क्या है? अभिनव भारत और फ्री सोसाइटी इनके द्वारा स्थापित की गई संस्थाओं का नाम है। इसके अलावा एक गुप्त सोसाइटी इनके द्वारा और बनाई गई थी जिसका नाम था मित्र मेला। ओके, इनके द्वारा लिखी गई जो बुक है, ओके, इनके द्वारा लिखी गई जो बुक है जिसका नाम है the Indian war of independence 1857, okay, जिसमें इन्होंने ये कहा था कि अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है। ओके, ये इन्होंने कहा था। काला पानी की इनको सजा मिली थी अंडमान निकोबार द्वीप में, उस सजा को भोगने के लिए गए भी थे। साथ ही साथ इसी आधार पर जो पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह है उसका नाम क्या रखा गया? वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह उसका नाम रखा गया है। तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन है दोस्तों इनके विषय में। जैसे यहाँ पर भी मैंने आप लोगों को बताया कि जो धर्म चक्र लगाने का जो सुझाव दिया था सर्वप्रथम वीर सावरकर के द्वारा ही दिया गया था। इसके अलावा विदेशी भूमि पर बंदी बनाने के लिए पहले ऐसे राजनीतिक बंदी थे दोस्तों जिनको बंदी बनाने के लिए नीदरलैंड हेग के न्यायालय में मामला पहुंचा था। तो काफी महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन है इनके विषय में, यहाँ से प्रश्न बनने की काफी ज्यादा संभावना है दोस्तों। पहले भी प्रश्न आए हैं, अभिनव भारत फ्री सोसाइटी जैसे क्वेश्चन पहले भी MPPSC और अदर स्टेट पीसीएस के अंदर ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। ओके दोस्तों, ये है विनायक दामोदर सावरकर। हाँ, बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी बातें हैं हेमरोज जी, है ना, लेकिन समय के अभाव के कारण हम सभी बातें नहीं कर सकते हैं। जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसकी बात अपन बिल्कुल यहाँ पर कर रहे हैं। ओके, वैसे तो उनकी फिर जीवनी बहुत बड़ी है। निम्न में से किस संगठन ने कोविड कथा का हिंदी संस्करण जारी किया है? जल्दी से आंसर दीजिएगा। निम्न में से किस संगठन ने कोविड कथा का हिंदी संस्करण जारी किया है? चलिए जल्दी आंसर दीजिएगा। बिल्कुल इसका आंसर दोस्तों सी है, राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संचार परिषद। देख लेते हैं इसका एक्सप्लेनेशन क्या है, आप लोगों की स्क्रीन के सामने है दोस्तों। राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संचार परिषद विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने doctor Anamika Ray memorial trust के साथ सहयोग करके कोविड 19 महामारी के संदर्भ में जन जागरूकता फैलाने के लिए कोविड कथा नामक एक बुक को क्या किया है, उसका हिंदी संस्करण जारी किया है। दोस्तों ये कोविड कथा नामक जो यहाँ पर जारी किया गया है इसका हिंदी संस्करण, उसके पीछे का उद्देश्य जो है कि इसके अंदर वो सारी बातें लिखी गई हैं कि कोविड 19 के दौरान अगर कोई संक्रमण हो रहा है तो फिर क्या किया जा सकता है, कौन-कौन से उसके लक्षण हैं और किस तरीके से सावधानी बरती जा सकती है। तो ये पूरी उस कोविड कथा के अंदर सारी जानकारी दी गई है। तो इसको जारी करना ही, इसका हिंदी संस्करण जारी करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था। इसका इंग्लिश संस्करण था लेकिन चूंकि हिंदी भाषी राज्यों के द्वारा काफी ज्यादा इसके विषय में बोला गया था कि भाई इसका हिंदी संस्करण भी जारी कीजिए ताकि इसका फायदा उठाया जा सके, इसका लाभ उठाया जा सके, तो इसलिए हिंदी संस्करण भी इसका जारी किया गया है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संचार परिषद के द्वारा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। मुजतबा हुसैन का हाल ही में निधन हो गया है, यह एक प्रसिद्ध लेखक थे। दोस्तों इनके विषय में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्यों पूछा जा सकता है उसके पीछे का मैं कारण बताऊंगा अभी, क्योंकि ये काफी ज्यादा हाईलाइटेड जो है लेखक थे, इसलिए इनके विषय में क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना ज्यादा है। चलिए, अरे कोई बात नहीं, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। आ, बहुत सारे लोगों ने डी आंसर दिया, उर्दू के हैं। ओके चलिए, थैंक यू, उर्दू के हैं ये, बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों जितने भी लोग क्लास के अंदर बैठे हुए हैं, जल्द से जल्द क्लास में से वहां जाकर के और लाइक के बटन पर क्लिक करके आ जाइए। जल्द से जल्द जाएं और लाइक के बटन पर क्लिक करके आ जाएं, और फिर मैं इसका एक्सप्लेनेशन आप लोगों के लिए देता हूं। जल्दी जाइए दोस्तों। ओके दोस्तों, हो गया, थैंक यू, थैंक यू, धन्यवाद सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जल्दी से जाकर के और लाइक के बटन पर क्लिक करके आ जाइएगा, थैंक यू. दोस्तों मुजतबा हुसैन का हाल ही में निधन हुआ, ये उर्दू के महान लेखक थे। इनके विषय में बहुत सारी बातें हैं दोस्तों जो कि जाननी चाहिए आप लोगों को। वो इसलिए क्योंकि अभी आप लोगों को मालूम होगा कि जो 2019 में भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम आया हुआ था, उस समय ये काफी ज्यादा फेमस हो गए थे क्योंकि इन्होंने पद्मश्री अवार्ड लौटा दिया था भारत सरकार को। ओके, भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम के विरोध के अंदर इन्हें पद्मश्री अवार्ड भी मिल चुका है। काफी सारी इनकी बातें हैं, यहाँ पर देखें आप तो इनकी जो बुक्स वगैरह है उसके विषय में भी इंफॉर्मेशन दी गई है। ओके, चौरासी वर्ष की आयु में हैदराबाद तेलंगाना में इनका निधन हुआ है दोस्तों। इनको जो दिया गया था पद्मश्री अवार्ड जो दिया गया था वो डॉक्टर अब्दुल कलाम के द्वारा दिया गया था 2007 में, ठीक है। लेकिन 2019 में जो प्रॉब्लम हुआ, सभी लोगों के दिमाग के अंदर काफी नेगेटिविटी आई उसके विषय में कि भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम जो है एक गलत संशोधन अधिनियम है, उसके विरोध में इन्होंने पद्मश्री अवार्ड भारत सरकार को लौटा दिया था, इसलिए ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये है मुजतबा हुसैन साहब जो कि उर्दू के लेखक हैं और इनका हाल ही में निधन हुआ है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, Thank you, thank you, धन्यवाद। हाँ बहुत सारे <laughs> थैंक यू एस जे मोजोदी, धन्यवाद। फ्लिपकार्ट ने आम किसानों को, आम किसानों का मतलब जनरल <laughs> किसान नहीं है दोस्तों, मैंगो फार्मर्स की बात चल रही है यहाँ पर। फ्लिपकार्ट ने आम किसानों को समर्थन देने के लिए निम्नलिखित में से किस राज्य के आम विभाग के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? जल्दी से आंसर दीजिएगा। बिल्कुल, हेमरोज जी, शारदा मेहरा, मानसिंह जी, रंजना, साकेत, स्वाति, सपना, एस जे मोजो जी एंड शुभम तिवारी, जितेंद्र पाल, राज ठाकुर। दोस्तों इतने लोगों ने आंसर दिया है मुझे अभी तक, बिल्कुल सही आंसर दिया है। कर्नाटक, कर्नाटक राज्य के आम किसानों के साथ में फ्लिपकार्ट ने समझौता किया है। दोस्तों इसलिए किया गया है क्योंकि वर्तमान में कोविड नाइन्टीन के जो परिस्थिति चल रही है, इस परिस्थिति के अंदर आम किसानों के लिए काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है, मैंगो फार्मर्स के लिए काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है कि वो अपने आम कहाँ पर बेचें, ठीक है। तो फ्लिपकार्ट ने उनके साथ में समझौता कर लिया है और उस समझौते के माध्यम से कुछ विशेष प्रकार की किस्मों के तीन-तीन किलो के पैकेट लोगों के घर तक पहुंचाए जाएंगे, ठीक है। तो ये बड़ी अच्छी चीज है। ये देख लीजिए दोस्तों कौन-कौन से वो किस्म हैं जिनकी की तीन-तीन किलो के पैकेट्स जो हैं फ्लिपकार्ट के माध्यम से उपलब्ध कराए जाएंगे। अल्फासो, बादामी, एपोस, बागानपल्ली, केसर, नीलम, हिमम पासंद, सेंदूर, मल्लिका, ठीक है। इतने आमों की किस्मों के तीन-तीन किलो के पैकेट फ्लिपकार्ट आप लोगों तक, आप लोगों के घर तक पहुंचाएगा, ठीक है। तो ये काफी अच्छी पहल है फ्लिपकार्ट के द्वारा कि भाई वर्तमान में जो आम का सीजन है उसके, उस सीजन के अंदर सभी लोगों को आम उपलब्ध हो जाए। ओके, चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर। <laughs> हाँ, ये अच्छा प्रश्न है। इसमें एक विशेष प्रकार की योजना के विषय में जानेंगे हम लोग और साई के विषय में जानेंगे, भारतीय खेल प्राधिकरण के विषय में। ओके, भारतीय खेल प्राधिकरण स्पोर्ट्स से रिलेटेड न्यूज है दोस्तों ये। ओके, स्पोर्ट्स के जो करंट अफेयर्स पूछे जाते हैं आप लोगों के एग्जाम्स के अंदर, आ, उसके लिए इंपॉर्टेंट न्यूज है। खेल प्राधिकरण साई ने के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। भारतीय खेल प्राधिकरण साई ने दो हजार सात सौ उनचास खेल इंडिया एथलीटों के खातों में भत्ते के रूप में तीस-तीस हजार रुपए जमा किए हैं। सेकंड पॉइंट है, पैंतीस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के एथलीटों को इक्कीस खेल विषयों में आउट ऑफ पॉकेट भत्ता दिया गया है। इसमें कौन सा आंसर सही है?
बिल्कुल यहाँ पर शारदा मेहरा जी का आंसर सही है, एस जे मोजो जी का आंसर राइट है, शुभम तिवारी जी का भी आंसर सही है। एक और दो दोनों सही है दोस्तों। ओके, एक और दो दोनों ये सही है। देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन क्या है। भारतीय खेल प्राधिकरण साई ने दो हजार सात सौ उनचास खेल एथलीटों को के खातों में भत्ते के रूप में तीस तीस हजार रुपए जमा कराए दोस्तों। यह कुल रकम आठ दशमलव दो पांच करोड़ की है दोस्तों। खेल प्राधिकरण के अनुसार ये जो हमारा साई है, भारतीय खेल प्राधिकरण है, वो साल भर में खेल के जो एक विशेष प्रकार की योजना है दोस्तों, जिस योजना का नाम है खेलो इंडिया, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, खेलो इंडिया। इस खेलो इंडिया योजना के तहत भारतीय खेल प्राधिकरण जितने भी एथलीट इस योजना के अंदर शामिल होते हैं उनको एक लाख बीस हजार रुपए का भत्ता साल भर में प्रोवाइड कराता है, जिसके अंदर ये जो भत्ता दिया गया है वो तीस हजार का पहली तिमाही का भत्ता दिया गया है भारत सरकार के द्वारा। ओके, और साई के विषय में हम लोग जानकारी प्राप्त कर लेते हैं दोस्तों। देखिएगा, फिर से सुन लीजिएगा, खेलो इंडिया के अंतर्गत जो एथलीट्स हैं, खेलो इंडिया के अंतर्गत जो एथलीट्स हैं उनको एक लाख बीस हजार का साल भर का भत्ता मिलता है भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा। ओके, चलिए भारतीय खेल प्राधिकरण के विषय में कुछ महत्वपूर्ण न्यूज देख लेते हैं जहां से कि प्रश्न बनते हैं दोस्तों MPPSC के अंदर। यहाँ पर लिखा हुआ है कि भारतीय खेल प्राधिकरण भारत में खेल के विकास के लिए भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय खेल निकाय है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, क्योंकि ये प्रश्न पूछा जा सकता है। भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। इसका मुख्यालय भी याद कर लीजिएगा क्योंकि ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। इसका मुख्यालय जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम दिल्ली में है, ठीक है। मूल एजेंसी इसका खेल विभाग है, मतलब के खेल एवं युवा मामला, जो हमारे यहाँ खेल एवं युवा मामले का मंत्रालय है हमारे भारत सरकार का, उसके अधीन भारतीय खेल प्राधिकरण आता है। स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में और मुख्यालय कहाँ पर है? जवाहरलाल नेहरू खेल स्टेडियम दिल्ली के अंदर इसका मुख्यालय है दोस्तों। ओके, चलिए इसके बाद छठवां प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर कि निम्नलिखित में से किस देश के तेज तेज गेंदबाज, स्पोर्ट्स से रिलेटेड अगली न्यूज दोस्तों, जहां से कि प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। तेज गेंदबाज शेहान मधुशंका को ड्रग्स रखने के आरोप में हिरासत में लिया गया। आंसर दीजिएगा, कहां के हैं ये शेहान मधुशंका? जल्दी जल्दी आंसर दें। साकेत शर्मा जी का आंसर आया अभी तक मेरे पास में।
एस जे मोजो, बिल्कुल बिल्कुल, एस जे मोजो जी का आंसर सही है। श्रीलंका के हैं दोस्तों ये। दोस्तों इस, इस तरीके के एथलीट्स के विषय में MPPSC अक्सर प्रश्न पूछ लेता है, ओके, कि शेहान मधुशंका किस देश के खिलाड़ी हैं, है ना, ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है। श्रीलंका के हैं दोस्तों ये शेहान मधुशंका, जिन्हें हाल ही में दो ग्राम, मात्र दो ग्राम ड्रग्स रखने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है। इनके द्वारा दो टी ट्वेंटी मैच खेले गए हैं अभी तक और एक वनडे मैच खेला गया। ओके, दो टी ट्वेंटी और एक वनडे मैच खेला गया था, लेकिन फिर ये चोटिल हो गए और चोट लगने के बाद में फिर ये वापस खेल के अंदर नहीं आ पाए और ड्रग्स के आरोप में इनको क्या कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया। यहाँ पर बहुत सारी चीजें इनके विषय में लिखी हुई है दोस्तों, जो मैंने बताया है वो सारी इंपॉर्टेंट न्यूज है आपके लिए, ठीक है। शेहान मधुशंका श्रीलंका के तेज गेंद तेज गेंदबाज है दोस्तों ये, ओके। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट न्यूज और भी है दोस्तों इनके विषय में कि जब इन्होंने यहाँ पर देखिएगा जनवरी 2018 में जो इन्होंने एक मैच खेला था वनडे मैच, ढाका में खेले गए वनडे मैच में मधुशंका ने बांग्लादेशी बल्लेबाज मशरफे मुर्तजा, रुबेल हुसैन और महमुदुल्ला को लगातार तीन गेंदों पर आउट करके हैट्रिक लेते हुए इतिहास भी रच दिया था। मतलब पहले ही मैच में, पहले ही वनडे मैच में इन्होंने हैट्रिक ले लिया था। तो मतलब के चर्चित व्यक्ति हैं और चर्चित व्यक्ति हैं तो प्रश्न आने की संभावना ज्यादा है, ओके। इसके अलावा यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट न्यूज आपके पास में और जा रही है, एक इंपॉर्टेंट न्यूज स्पोर्ट्स से रिलेटेड और यहाँ पर जा रही है। वनडे में सबसे पहले हैट्रिक विकेट लेने का रिकॉर्ड किसके नाम है? पाकिस्तान के गेंदबाज है दोस्तों जलालुद्दीन। इनके पास में वनडे में सबसे पहले हैट्रिक हैट्रिक विकेट लेने का इनके पास में रिकॉर्ड है। पाकिस्तान के हैं ये तेज गेंदबाज जलालुद्दीन। साल 1982 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हैदराबाद के मैदान में इन्होंने इस तरीके की हैट्रिक ली थी। अभी तक वनडे इंटरनेशनल में अब तक 49 हैट्रिक्स लग चुकी है, ओके। तो ये एक अलग से इंफॉर्मेशन आप लोगों के पास में गई है कि वनडे मैच के अंदर हैट्रिक लगाने वाले पहले गेंदबाज जो हैं वो पाकिस्तान से, उनका नाम है जलालुद्दीन, और अभी तक वनडे मैच के अंदर 49 हैट्रिक्स लग चुकी है, ओके। तो ये ध्यान रखिएगा क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन MPPSC अपने स्पोर्ट्स वाले सेक्शन के अंदर पूछ लेता है, ओके। चलिए अगला प्रश्न ये है दोस्तों शेहान मधुशंका। अगला प्रश्न है आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर कि निम्नलिखित में से किस मंत्री ने तत्काल स्थायी खाता सुविधा शुरू की है जो आधार संख्या आधारित ई केवाईसी का उपयोग करता है। बहुत ही आसान तरीके से इसमें पैन नंबर उपलब्ध हो जाता है दोस्तों आप लोगों को। किसने स्टार्ट किया है दोस्तों ये?
जो आधार संख्या आधारित ई केवाईसी का उपयोग करता है? बिल्कुल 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 बिल्कुल, बहुत बढ़िया। निर्मला सीतारमण जी ने इसको स्टार्ट किया है दोस्तों। ओके, निर्मला सीतारमण जी ने इसको स्टार्ट किया। देख लेते हैं आगे इनके विषय में इंफॉर्मेशन। केंद्रीय बजट में ये घोषणा भी की गई थी और उस घोषणा के अनुरूप ही केंद्रीय वित्त एवं कारपोरेट मामले की मंत्री श्री निर्मला सीतारमण के द्वारा आधार संख्या आधारित ई केवाईसी पर आधारित पैन कार्ड और पैन नंबर उपलब्ध कराने की ये योजना जो है दोस्तों स्टार्ट की गई है। ओके, पैन नंबर आपको कैसे मिल जाएगा? पैन नंबर प्राप्त करने के लिए मतलब इसमें आपको क्या मिलेगा, ई केवाईसी दिया जाएगा, आधार नंबर आपको सबमिट करना है और उसके माध्यम से आपको पैन नंबर मिल जाएगा। भारत सरकार की जो आ, साइट है, कौन सी साइट है दोस्तों? आयकर विभाग की जो वेबसाइट है जिसमें ई फाइलिंग होती है, हमारा जो आयकर फाइल होता है वहां पर जाकर के आपको क्या करना है, वहां पर जाकर के अपना आधार नंबर सबमिट करना है। आधार नंबर सबमिट करने के साथ आपका आधार के लिए आपका आधार एक मोबाइल नंबर से अटैच होना चाहिए। सबको मालूम है कि जो आधार नंबर है हमारा वो हमारे एक मोबाइल नंबर से अटैच होता है। उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को वहां पर क्या कर देना है, सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे उसके तुरंत बाद आपको एक पावती संख्या मिल जाएगी और पावती संख्या मिलने के बाद आपको पैन नंबर जारी हो जाएगा। फिर से इसकी प्रोसेस बता देता हूं दोस्तों। आयकर विभाग की जो साइट है उस वेबसाइट के ऊपर जाना है, वहां पर अपना आधार नंबर सबमिट करना है। जैसे ही आप अपना आधार नंबर सबमिट करेंगे तो आपका आधार नंबर जिस मोबाइल नंबर से कनेक्टेड है उस मोबाइल नंबर के ऊपर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को सबमिट करना है। सबमिट करते हुए ही आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और उसके कुछ दिनों बाद में आपको पैन नंबर उपलब्ध हो जाएगा। तो काफी सारे लोगों को इसके माध्यम से पैन नंबर उपलब्ध कराए गए हैं दोस्तों। ओके, पैन नंबर का यूज कहां पर होता है आप सभी लोगों को मालूम है। चलिए <laughs> अरे आयकर विभाग की साइट पे चले जाना यार, वहां सब मिल जाएगा। लॉकडाउन के दौरान हरियाणा से, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। लॉकडाउन के दौरान हरियाणा से अपने पिता को साइकिल साइकिल पर बैठाकर दरगम दरभंगा दरभंगा बिहार लाने पर बेटी ज्योति को निम्नलिखित में से किस सम्मान से सम्मानित किया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। इसमें एक जो लड़की है जिनका नाम है ज्योति, उन्होंने बहुत ही साहस दिखाया हुआ है और उस साहस के आधार पर उनको अवार्ड भी दिया गया है, सम्मानित किया गया है। हरियाणा से दोस्तों, हरियाणा से अपने पिता को साइकिल पर लेकर के आ गई दरभंगा बिहार।
इनको दिया गया है दोस्तों मैथिल वीरांगना अवार्ड। ओके, इनको कौन सा अवार्ड दिया गया है? मैथिल वीरांगना अवार्ड दिया गया है। इनका चित्र देख लीजिए आप, इनके पिता बीमार थे और ये बीमारी में उनको वहां से साइकिल चलाते हुए और लेकर के आई हुई है दोस्तों। बहुत सारे लोगों ने ज्योति कुमारी को सम्मानित किया है। हरियाणा से दरभंगा बिहार साइकिल पर अपने पिता को लाना एक बहुत बड़ी बात है। ओके, जो एक्सप्लेनेशन है वो आप लोगों के स्क्रीन के सामने लिखा हुआ है दोस्तों। भारत के बिहार की ज्योति को मैथिल वीरांगना की उपाधि से सम्मानित किया गया है। उन्होंने लॉकडाउन के दौरान हरियाणा से अपने पिता को साइकिल पर बैठाकर दरभंगा वापस लाया है। काफी साहसपूर्ण उन्होंने काम किया है। कई सारे संगठनों ने इनको सम्मानित किया है दोस्तों। आपको मालूम होगा तो जो समाजवादी पार्टी है, ओके, समाजवादी पार्टी के यहाँ पर बहुत सारी चीजें इनके विषय में लिखी हुई है। समाजवादी पार्टी के जो प्रमुख हैं उनके द्वारा इन्हें एक लाख रुपए राशि प्रदान की गई है। इसके अलावा कई लोगों ने इनको कई सारे सम्मान प्रदान किए हैं दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर देखें हम लोग तो दरभंगा स्थित अपने गांव सिरहुली पहुंची, साइकिल गर्ल के नाम से भी इनको जाना जा रहा है। ज्योति कुमारी के हौसले को दुनिया सलाम कर रही है दोस्तों। बहुत ही अच्छा काम इन्होंने किया। उन्हें सम्मानित करने के लिए बड़ी संस्था और बहुत सारे लोग आ रहे हैं। इसी बीच राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार विजेता विनोद कापड़ी ने ज्योति की इस संघर्ष यात्रा पर फिल्म और वेब सीरीज बनाने का भी निर्णय लिया है और इसके लिए उनके पिता, ओके, इसके लिए उनके पिता ने विनोद कापड़ी के साथ में समझौता भी कर लिया। यहाँ पर देखिए अनुबंध अनुबंध पर हस्ताक्षर भी हो गए कि उनकी संघर्ष यात्रा पर मूवी भी बनेगी और वेब सीरीज भी बनेगी। ठीक है, नाम फिर से सुन लीजिएगा दोस्तों, उनका जो नाम है ज्योति कुमारी, इन्हें मैथिल वीरांगना अवार्ड से सम्मानित किया गया है। बहुत सारे बहुत सारे संगठन इनको पैसे दे रहे हैं, बहुत सारी सुविधाएं देने की बात कर रहे हैं और मूवी और वेब सीरीज तो बनेगी बनेगी। ओके दोस्तों, <clears throat> अच्छा <laughs> चलिए वाह, एस जे मोजो जी, आपका करंट अफेयर बहुत अच्छा है एस जे जी। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल मंदिर परिसर से नवीं शताब्दी के शिवलिंग का पता लगाया है। ये स्थल निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? भारत की संस्कृति से रिलेटेड करंट अफेयर का क्वेश्चन है दोस्तों। इंडिया का कल्चर जो है वो कहां कहां तक फैला हुआ है, ये आज आप लोगों को और पता चलेगा। ओके, राज ठाकुर जी, हेमरोज जी, गुलाब ठाकुर जी, राज ठाकुर जी, सुधा, शिवम राजपूत, सपना रावत, स्वाति मिश्रा, रंजना खरे, प्रियंका राजौरिया, जप्तम जी, समीक्षा श्रीवास्तव, बिल्कुल, अभिलाषा सोनी जी, हेमंत सोनी जी, सोनाली भास्कर जी, जितेंद्र पाल जी, सभी लोगों का आंसर दोस्तों सही है। वियतनाम में स्थित है ये। ओके, देख लेते हैं क्या जानकारी है। भारतीय पुरातत्व संरक्षण के को हाल ही में संरक्षण परियोजना की खुदाई के दौरान नवी सॉरी नवी शताब्दी का शिवलिंग मिला है। यह शिवलिंग बलुआ पत्थर का है। आ, इसका चित्र देख लेते हैं दोस्तों तो याद हो जाएगा, है ना। वियतनाम में ये शिवलिंग मिला हुआ है, ये देख लीजिए, बलुआ पत्थर का शिवलिंग मिला हुआ है खुदाई के दौरान। ओके, और जानकारी देख लेते हैं। चार मंदिर परिसर वियतनाम, दोस्तों ये कहां पर स्थित है? चाम मंदिर परिसर है, चाम मंदिर परिसर में मिला है ये, जो कि वियतनाम के क्वांग नाम के प्रांत में माईसन यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल का एक हिस्सा है। ओके, चाम मंदिर परिसर के अंदर ये वाला शिवलिंग मिला है वियतनाम में। तो भारतीय संस्कृति के लिए काफी गौरवशाली क्षण है, जबकि वियतनाम जो कि भारत से कितना दूर है दोस्तों, वहां पर एक शिवलिंग मिला हुआ है। ओके, और ये किसके द्वारा बनवाया गया था ये भी लिखा हुआ है। नवी शताब्दी ईस्वी में राजा इंद्रवर्मन द्वितीय के शासनकाल के दौरान यह बनाया गया था। राजा इंद्रवर्मन द्वितीय के शासनकाल के दौरान यह बनाया गया था, जो उसी क्षेत्र में प्रसिद्ध डोंग डाउंग बौद्ध मठ के लिए भी उत्तरदायी था। ओके, तो ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, ये शिवलिंग जो मिला है बलुआ पत्थर का है। ओके, यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल के अंदर खुदाई के दौरान भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को ये प्राप्त हुआ है। ओके, इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? राजा इंद्रवर्मन द्वितीय के द्वारा करवाया गया था। वियतनाम में ये स्थित है। ओके, चलिए, ये है वो शिवलिंग दोस्तों। <laughs> अगला प्रश्न है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है आप लोगों के लिए। निम्नलिखित में से किसे न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है और वो कहां से है? बिल, बिल्कुल राइट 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 हेमरोज जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं जो आपने बोला है। निम्नलिखित में से किसे न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? बिल्कुल दोस्तों, Marcos Prado Troyjo. Okay, Marcos Prado Troyjo ये ब्राजील के हैं। इन्हें न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसे आम भाषा में ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है, उसके नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। इनको, इनका चित्र देख लेते हैं दोस्तों, मार्कोस प्राडो ट्राउजो का, है ना, तो ये याद हो जाएंगे हमें।
ये है दोस्तों मार्कोस प्राडो ट्राउजो। ओके, चलिए अब जो बाकी की इंफॉर्मेशन है वो देख लेते हैं। यहां पर दोस्तों आप लोगों के सामने लिखा हुआ है कि ब्रिक्स बैंक, ब्रिक्स देशों के new development bank, okay, BRICS देश जो है दोस्तों उन्होंने न्यू डेवलपमेंट बैंक करके एक बैंक स्थापित किया था, उसमें अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया मार्कोस प्राडो ट्राउजो को। इन्होंने किसका स्थान लिया है यह भी प्रश्न आ सकता है। ओके, इन्होंने भारतीय बैंकर कुंडापुर वामन कामत, केवी कामत के नाम से जाना जाता है इनको, है ना, कुंडापुर वामन कामत का स्थान ग्रहण किया है दोस्तों, जिन्होंने 2015 में जब ये बैंक बना था उस समय पहली बार इन्होंने आ, पहले ये अध्यक्ष थे उसके, कौन? केवी कामत। ब्रिक्स बैंक जिसे हम कह रहे हैं, न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसे हम कह रहे हैं, उसके पहले अध्यक्ष थे ये, कौन? केवी कामत। उनका स्थान इन्होंने लिया है मार्कोस प्राडो ट्राउजो के द्वारा। ओके, चलिए ब्रिक्स बैंक के विषय में कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज देख लेते हैं। यहां से भी प्रश्न बनता ही है दोस्तों, क्योंकि आप लोगों के सिलेबस के अंदर आ, कुछ संस्थानों की भी बात हुई है, अंतरराष्ट्रीय इंस्टीट्यूशंस की भी बात हुई है, तो उसमें प्रश्न पूछा जा सकता है। किसने स्थापित किया है ये भी हम लोग देखते हैं। ओके, यहाँ पर देखिए दोस्तों, न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसे पहले ब्रिक्स बैंक के अनौपचारिक नाम से भी जाना जाता था, इसे ब्रिक्स बैंक के अनौपचारिक नाम से भी जाना जाता है। ब्रिक्स समूह के देशों द्वारा स्थापित किया गया एक नया विकास बैंक आधारित है। तो मतलब कि जो डेवलपमेंट कंट्रीज होती हैं दोस्तों या अंडर डेवलपमेंट कंट्रीज हैं, उनको ये वित्त उपलब्ध कराता है। ओके, अब यहाँ पर इसकी स्थापना कब हुई ये देख लीजिए। गठन हुआ है दोस्तों इसका जुलाई 2015 के अंदर। मुख्यालय भी याद कर लीजिएगा इसका, क्योंकि हेडक्वार्टर भी पूछे जाने की बहुत ज्यादा संभावना है। संघाई चीन में इसका हेडक्वार्टर है। ब्रिक्स देशों के अंदर कौन कौन से देश आते हैं दोस्तों? ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका। ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका, ये ब्रिक्स नामक संगठन के अंदर शामिल हैं, जिनके द्वारा ही ब्रिक्स बैंक या न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की गई थी। मुख्यालय इसका संघाई चीन में है। जुलाई 2015 में इसकी स्थापना की गई थी और इसके वर्तमान जो अध्यक्ष नए बने उनका नाम है मार्कोस प्राडो ट्राउजो। इन्होंने किसका स्थान लिया? केवी कामत का स्थान लिया है, जो कि भारत के थे, और केवी कामत ब्रिक्स बैंक या न्यू डेवलपमेंट बैंक के प्रथम अध्यक्ष थे। ओके, तो पहला सेगमेंट आज का हमारा यहाँ पर खत्म होता है दोस्तों, और दूसरा सेगमेंट मैं आप लोगों के लिए लेकर के आ रहा हूं अब, जो कि हमारा मैप आधारित प्रश्न होता है। आप लोगों की स्क्रीन के सामने है। इस बांध का नाम आप लोगों को बताना है। यह इंदौर को जल प्रदाय का एक प्रमुख स्रोत है। इस बांध का निर्माण गंभीर नदी पर किया गया है। आंसर दीजिएगा। इंदौर शहर शहर जो है, इंदौर शहर को ये पानी उपलब्ध कराता है और गंभीर नदी पर इसका निर्माण हुआ है। बिल्कुल लोकेशन तो इंदौर की है, दोस्तों जितने भी लोग अभी नए शामिल हुए हैं इस क्लास के अंदर, सभी लोग जल्द से जल्द जाकर के लाइक के बटन पर क्लिक करके आ जाइएगा। जल्दी जाइए दोस्तों, तीन चार सेकंड का काम होता है, तीन चार सेकंड बाद ही मैं इसका एक्सप्लेनेशन दूंगा आप लोगों को। जल्द से जाकर के और लाइक के बटन पर क्लिक करके आ जाइए और अपने दोस्तों के साथ इस आ, इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा दोस्तों, क्योंकि ये MPPSC के एग्जाम के लिहाज से काफी इंपॉर्टेंट current affairs आप लोगों तक जाते हैं, जिसमें हर तरीके के आयाम कंप्लीट हो रहे हैं। इंडिया का भी हो रहा है, साथ ही साथ कल, जो कल्चर से रिलेटेड जो करंट अफेयर है वो भी हो रहा है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड करंट अफेयर है वो भी हो रहा है, और एक एंटिक लोकेशन हम लोग देखते हैं मध्य प्रदेश की। ओके दोस्तों, चलिए, बिल्कुल बिल्कुल यशवंत सागर नाम है इसका, यशवंत सागर, ठीक है। यशवंत सागर गंभीर नदी पर बनाया गया दोस्तों। तो एक प्रश्न यहां से आपका और भी कंप्लीट होता है कि गंभीर नदी कहां बहती है? इंदौर में बहती है। इसी के ऊपर यशवंत सागर बनाया गया है, जो इंदौर शहर को जल प्रदान करता है। ओके, जो इंदौर शहर को क्या प्रदान करता है? जल प्रदान करता है। तो यहाँ आज हमारा ये दूसरा सेगमेंट भी क्या होता है? कंप्लीट होता है। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा तीसरा सेगमेंट, इसका मतलब कि कल का पूरा रिवीजन। ओके, कल का रिवीजन कर लेते हैं दोस्तों हम लोग। एक मिनट, एक मिनट दोस्तों, ये थोड़ा टेक्निकल प्रॉब्लम कर रहा है, क्या हो गया इसको, एक मिनट दोस्तों, चलिए ऐसे ही कर लेते हैं, ऐसे ही रिवीजन हो जाएगा। अच्छा, प्रियंका राजौरिया जी ने बोला था यशवंत सागर जो बोला था, ये क्लास छह बजे चालू होती है Ashika ji. Thank you S J Mojo ji. ये है दोस्तों कल का करंट अफेयर जो था उसका पहला प्रश्न है। ओके, ये कल के करंट अफेयर का पहला प्रश्न। एक मिनट दोस्तों, मैं इसको रोटेट की कंडीशन में लेकर के आ जाता हूं। ओके, चलिए, ये कल का हमारा पहला प्रश्न था। सत्ताईस मई 2020 को भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री की छप्पनवीं पुण्यतिथि मनाई गई है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की पुण्यतिथि मनाई गई थी। ये प्रश्न हमारा कल का पहला प्रश्न था। ओके, दूसरा प्रश्न था कि निम्नलिखित में से किसने inventor of the year award जीता है दोस्तों? तो उनका नाम था Rajiv Joshi. Inventor of the year award जो दिया गया है वो किसके द्वारा दिया गया है? The New York intellectual property law association के द्वारा दिया गया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में दोस्तों ये काम करते थे। भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक हैं जिनको कि inventor of the year award दिया गया है। भारतीय मूल के वैज्ञानिक है इसलिए प्रश्न आने की संभावना है।
ये है दोस्तों डॉक्टर राजीव जोशी। इसके बाद में ऊर्जा वित्त निगम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है दोस्तों। तो ऊर्जा वित्त निगम का ये वाला जो प्रश्न था वो मध्य प्रदेश से रिलेटेड था, इसलिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि भैया जो ऊर्जा वित्त निगम है, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन है, ऊर्जा मंत्रालय के अधीन आती है दोस्तों। और ये जो पावर से पावर जनरेटिंग से संबंधित जो भी प्लांट्स होते हैं उनको फाइनेंस उपलब्ध कराती है। और इसी के द्वारा अभी मध्य प्रदेश सरकार को कुछ फाइनेंस उपलब्ध कराया गया है मध्य प्रदेश सरकार की 225 मेगावाट क्षमता वाली पनबिजली परियोजनाओं के लिए। ओके, तो ये भी एमपी के करंट के लिहाज से थोड़ा इंपॉर्टेंट था। श्यामला जी भावे जिनका कि अभी हाल निधन हुआ है वो किससे संबंधित थे? तो शास्त्रीय संगीतकार थी दोस्तों ये। ओके, ये इनका चित्र है जिनका कि अभी निधन हुआ है। एक क्विक रिवीजन होता है दोस्तों, इसमें केवल हम लोग क्वेश्चन की बात करते हैं। खीर भवानी मेला हाल ही में समाचारों में देखा गया है, निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो जम्मू कश्मीर राज्य में मनाया जाता है। जम्मू कश्मीर के जो कश्मीरी पंडित हैं उन लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ओके, आ, माता खीर भवानी के मंदिर पर ये होता है और कहाँ पर होता है? जम्मू कश्मीर के गांदरबल जिले के तुलमुल्ला गांव में खीर भवानी मेला होता है। ओके, अगला प्रश्न दोस्तों, फेम इंडिया पत्रिका और एशिया पोस्ट के 50 प्रभावशाली लोगों में 2020 का जो सर्वेक्षण हुआ है उसमें किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो वो नरेंद्र मोदी जी को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। जोगी जी जो है उनको द्वितीय स्थान प्राप्त हुआ है। ओके, योगी जी जो है, ओके, योगी जी, योगी जी को द्वितीय स्थान प्राप्त हुआ है दोस्तों। और तृतीय स्थान किसको प्राप्त हुआ है? गृह मंत्री अमित शाह जी को प्राप्त हुआ है। फिर उसके बाद में हाल ही में समाचार पत्रों में देखा गया एनजीसी 3895 क्या है? तो एक सर्पिल आकाशगंगा है दोस्तों जिसको देखा गया है। ओके, हम्बल हम्बल हबल जो टेलीस्कोप है उसके द्वारा इसको देखा गया है। सर्पिल, क्योंकि हमारी आकाशगंगा भी सर्पिल आकाशगंगा है तो इसीलिए इसी आ, इसी तरीके की ये आकाशगंगा है जिसको कि हाल ही में देखा गया है दोस्तों। आ, किसे नाइजर गणराज्य के भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो प्रेम के नायर जी को भारतीय राजदूत के रूप में नाइजर गणराज्य में नियुक्त किया गया है दोस्तों। ओके, फिर राजदूत क्या होते हैं, क्या इनकी इंपॉर्टेंस है, इसके विषय में भी हमने इंफॉर्मेशन कल दे दी थी। आ, वन धन स्कीम कोविड 19 के बाद सबक पर जो वेबिनार का आयोजन किया गया जनजातीय मामलों के मंत्रालय के ट्रेफेड के सहयोग से इसको ये संगठन जो है, एक बार फिर से प्रश्न पढ़ देता हूँ। वन धन स्कीम कोविड 19 के बाद के सबक, मतलब कि कोविड 19 की परिस्थिति से निपटने के बाद जो परिस्थितियां बनेंगी उस पर वेबिनार का आयोजन जनजातीय मामले के मंत्रालय के ट्रेफेड के सहयोग से निम्नलिखित में से किस संगठन के द्वारा आयोजित किया गया था? तो दोस्तों विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग राजस्थान के द्वारा इसको आयोजित किया गया है। इसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि जो राजस्थान की जनजातियां हैं वो कोविड 19 से कोविड 19 जब समाप्त हो जाएगा तो उन जनजातियों को कैसे, उन जनजातियों के द्वारा बनाए गए जो भी उत्पाद है उनकी मार्केटिंग की जा सके, उसके विषय में बात हो रही है दोस्तों। ट्रेफेड जो है जनजातीय मामलों के मंत्रालय के अंतर्गत जनजातियों के द्वारा बनाए गए उत्पादों की मार्केटिंग करने से संबंधित एक संस्था है जो कि मार्केटिंग का काम करती है जनजातियों के उत्पादों के लिए। निम्नलिखित में से किसे सिंगापुर में भारत के उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? तो पेरियासामी कुमारन को आ, सिंगापुर में भारतीय उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। ओके, ये है पेरियासामी कुमारन। इसके अलावा कल हम लोगों ने देखा था दोस्तों कि इस बांध का नाम आप लोगों को बताना है, जो कि चंदन नदी, चंदन नदी कहाँ पर है? बालाघाट के अंदर है, जो कि जहाँ जिसके निकट की अम्मा माई का प्रसिद्ध मंदिर भी है। तो ये नाहलेसरा नामक बांध था जो कि चंदन नदी पर बालाघाट में बनाया गया। तो दो चीजें यहाँ से आपके प्रश्न कंप्लीट होते हैं। पहला, चंदन नदी कहाँ पर है? बालाघाट में। दूसरा, नाहलेसरा बांध जो है वो कहाँ पर है? बालाघाट में। तो ये दो प्रश्न आप लोगों के एंटिक टाइप के प्रश्न जो आजकल MPPSC पूछना पूछने लगा है और VYAPAM में भी बहुत ज्यादा इस तरीके के एंटिक टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो वो क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने का प्रयास कर रहे हैं रोज डेली एक मध्य प्रदेश के एंटिक साइट। ठीक है दोस्तों, तो आज का सेशन यहीं कंप्लीट होता है। कल पुनः छह बजे आप लोग तैयार रहिएगा नए दस current affairs और मध्य प्रदेश की एक नई लोकेशन के लिए। धन्यवाद। बिल्कुल मैं बनाऊंगा वंशिका जी आगे चल करके, है ना, नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पर हम लोग बात करेंगे।